नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ममता तिवारी और आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे चैनल mamtasway में। कैसे हैं आप सब, तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी हमेशा की तरह जरूर लिखिए। तो चलिए आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि मौनी अमावस्या कब है, किस दिन हमें स्नान दान करनी है और इस बार हमें पीपल की परिक्रमा करनी है कि नहीं करनी है, भंवरी देनी है कि नहीं देनी है। जो हम 108 बार भंवरी देते हैं, आप लोग का बहुत सारे सवाल आ रहे थे कि दीदी भंवरी किस दिन देनी है, तो वो भी मैं इस वीडियो में क्लियर करूंगी। और इस मौनी अमावस्या में किस बात का हमें ध्यान रखनी चाहिए जो कि हमें बिल्कुल गलती उस दिन नहीं करनी चाहिए, मतलब गलती से भी भूल कर भी ये गलती आपको नहीं करनी चाहिए अगर मौनी अमावस्या का स्नान आप करना चाहती हैं तो। तो इन सभी महत्वपूर्ण बातों को हम इस वीडियो में जानेंगे और कब पड़ा है ये भी जान मैं आपको बताऊंगी। तो आप बने रहिए मेरे साथ मेरे चैनल पर। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको मैं बता दूं कि मौनी अमावस्या जो है इस साल 1 फरवरी को पड़ा है, दिन है मंगलवार। तो उस दिन हमें स्नान दान करनी है, भिखारी को, ज़रूरतमंद को भोजन करानी है, जो गरीब हैं जिनको चाहिए उनको कपड़े वस्त्र का आप दान कर सकते हैं। कि क्योंकि अमावस्या और पूर्णिमा तिथि जो है ना दान के लिए सबसे श्रेष्ठ तिथि मानी जाती है। पूर्णिमा तिथि पर अगर हम श्री सत्यनारायण भगवान की कथा अपने घर में कहलवाएं, पूजा पाठ करें, तो उससे सुंदर शुभ दिन और शुभ तिथि तो कुछ होता ही नहीं है। ठीक उसी प्रकार से अमावस्या तिथि पर अगर हम दान उपदान करते हैं तो इससे शुभ दिन हमारे लिए कुछ भी नहीं होता है। तो आप ज़रूर उस दिन दान कीजिए, ज़रूरतमंद को जो ही आप चाहें दिल खोलकर दान कीजिए। कभी भी भिखारी को अपने दरवाजे से आपको नहीं लौटानी चाहिए। अमावस्या तिथि पर इन बातों का विशेष तौर से आपको ध्यान रखनी चाहिए कि क्योंकि ऐसा माना जाता है ना कि अमावस्या तिथि पे हम जो है तर्पण भी करते हैं, अपने पितरों को याद करते हैं, उनके नाम से हम पिंड दान करते हैं, तर्पण करते हैं, तो हमारे पितृ जो है ना हमारा परीक्षा लेने के लिए किसी भी भेष में धरती पर आते हैं। वो गाय के भेष में वो आपको मिले, कुत्ते के भेष में मिले, बिल्ली, कौवे, किसी भी रूप में आपको मिल सकते हैं। तो उस दिन आपको जानवरों को बिल्कुल नहीं मारनी चाहिए, क्योंकि ये भी हमारे लिए शुभ नहीं होता है। तो आप क्या कीजिए कि अगर कोई भी ऐसा आपको दिखता है तो उसको ज़रूर भोजन कराइए, ज़रूरतमंद को दान दीजिए और गाय या किसी भी पशु पक्षी को आप उस दिन मारे ना, उसका निरादर ना करें, भूल कर भी ना करें, आपके हाथों से ये पाप ना हो। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। दूसरी बात क्या है कि चलिए जान लेते हैं कि अमावस्या तिथि कब प्रारंभ हो रही है और कब समाप्त होगी। तो इस बार हमें पीपल वृक्ष की परिक्रमा करनी है कि नहीं करनी है।
भौरी देनी है कि नहीं देनी है। सबसे पहले बता दूं कि सोमवती अमावस्या, अमावस्या तिथि जब सोमवार को पड़ती है उसी दिन हम भावर देते हैं, पीपल वृक्ष की परिक्रमा करते हैं, भंवरी लगाते हैं 108 बार और उनको जल से सींचते हैं, ठीक है। और इस बार जो है अमावस्या तिथि हमें भौरी क्यों नहीं लगानी है, क्योंकि अमावस्या तिथि जो है शुरू हो रही है 31 जनवरी दोपहर दो बजकर अठारह मिनट पर। तो ऐसे में हम पीपल वृक्ष की परिक्रमा कैसे करेंगे, क्योंकि पीपल वृक्ष की परिक्रमा आपको मालूम ही है ना, सुबह में हम करते हैं, सुबह में ही पूजा करते हैं, दोपहर में हम पीपल वृक्ष की परिक्रमा न करते हैं, न परिक्रमा करते हैं और न हम पूजा करते हैं। पीपल वृक्ष तो आपको मालूम है सभी देवी देवताओं का निवास स्थान माना जाता है। तो अमावस्या तिथि पर आपको पीपल के वृक्ष की पूजा अवश्य करनी है, भले ही आप परिक्रमा न करें, भंवरी न दें, लेकिन पूजा जरूर कीजिए, जल से जरूर सींचिए पीपल के वृक्ष को, और सूर्य देव को उस दिन आपको जरूर जल देनी चाहिए, ठीक है। और आपको अमावस्या तिथि जो है समाप्त कब हो रही है, तो अमावस्या तिथि हमारी 1 फरवरी सुबह ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट पर समाप्त होगी। तो उस दिन अमावस्या तिथि जो है मंगलवार हो जा रहा है और सोमवार की अमावस्या तिथि पे हमें भंवरी देनी चाहिए। तो मंगलवार को आप कैसे देते हैं, ऐसे तो नियम है कि उदया तिथि में ही हमें भंवरी देनी चाहिए और सोमवार के दिन ही देनी चाहिए, जो अमावस्या सोमवार को पड़ती है उसी दिन देनी चाहिए। तो इसीलिए इस बार आपको भंवरी नहीं देनी है, भावर नहीं घूमना है, परिक्रमा नहीं करनी है पीपल वृक्ष की, ठीक है। क्योंकि एक फरवरी को जो हमारा अमावस्या तिथि है वह स्नान दान के लिए है और वो जो है अमावस्या तिथि को हम भौमवती अमावस्या के नाम से जानते हैं, सोमवती अमावस्या नहीं जा, जानते हैं, क्योंकि भौमवती अमावस्या में हमें परिक्रमा नहीं लगानी चाहिए। हमें जब कभी भी परिक्रमा करनी है पीपल वृक्ष की तो हमें सोमवती अमावस्या में ही करनी है। तो इसलिए आप उदया तिथि में ही आप करें, जब कभी भी करें तो। तो इसलिए हमें इस बार आपको देखिए मैं कई बार समझा दी, आपको इस बार भौरी नहीं देनी है। और 1 फरवरी को हमें स्नान दान की जो अमावस्या है वो मौनी अमावस्या के नाम से आपको मालूम ही है, सबसे बड़ा माघ मास का ये अमावस्या माना जाता है। तो उस दिन हमें स्नान दान करनी है, वो कैसे करनी है चलिए वो भी जान लेते हैं। तो सुबह आपको सूर्योदय से पूर्व उठकर सबसे पहले स्नान करके सूर्य देव को जल देनी चाहिए। परिक्रमा लगाएं, 7 या 5 बार आपको परिक्रमा जरूर सूर्यदेव की करनी चाहिए। उसके बाद आपको मंत्र बोलते हुए ओम सूर्य देवाय नमः, ओम सूर्य देवाय नमः, ओम घृणि सूर्य देवाय नमः आप बोलकर इस मंत्र का उच्चारण करते हुए आपको सूर्यदेव को जल देनी चाहिए। उसके बाद उसके आगे आपको ध्यान रखनी है कि कहीं भी आपको आस पड़ोस अगर पीपल वृक्ष मिलता है तो ज़रूर उस दिन पूजा कीजिए, क्योंकि हमारे पितरों के लिए हाँ, और हमारे लिए भी बहुत अधिक शुभ होता है, क्योंकि कभी-कभी पितरों का निवास भी आ, पीपल वृक्ष पे माना जाता है। तो बड़े प्रेम और श्रद्धा के साथ आपको पीपल वृक्ष की पूजा करनी चाहिए। मिठाई वगैरह चढ़ाकर ज़रूरतमंदों को, गरीबों को, आप भूखे मनुष्यों को भोजन करा सकते हैं, दान उपदान कर सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको करनी है एक फरवरी को। तो ये भी हो गया। और कौन सी गलती हमें नहीं करनी है वो भी चलिए जान लेते हैं। तो अमावस्या तिथि के दिन मौनी अमावस्या में यही नियम है। मौनी शब्द की उत्पत्ति हुई है मुनि शब्द से। तो इसके ऊपर एक बहुत सुंदर कहानी भी है, लेकिन वीडियो बड़ा हो जाएगा इसलिए मैं कथा आपको नहीं सुना रही हूँ। लेकिन इसमें ऐसा माना जाता है कि मौनी अमावस्या का सबसे विशेष बात क्या है, महत्वपूर्ण बात क्या है, ध्यान रखने वाली बात क्या है कि आपको सुबह उठकर बिना कुछ बोले, बिना किसी से कुछ बोले, बहुत सारे लोग हैं ना, हे भगवान, हे राम, हे नारायण बोलते हुए उठते हैं, लेकिन मौनी अमावस्या में आपको ध्यान रखनी है कि कभी कुछ अपने मुंह से एक शब्द आपको नहीं बोलनी है। क्यों नहीं बोलनी है? क्योंकि मौनी अमावस्या में मौन रहकर अगर आप स्नान कर लेते हैं, स्नान से पहले, स्नान से पूर्व आपको एक शब्द भी अपने मुख से नहीं बोलनी चाहिए। ये बात आप ध्यान रखिएगा कि ये भूल आपसे भूल कर भी ना हो। और चुपचाप से आप जाकर सबसे पहले स्नान कर लीजिए। अगर गंगा स्थान पर आप गए हैं, गंगा तट पर गए हैं तो वहाँ कर लीजिए। अगर घर में कर रहे हैं तो भी सुबह सूर्योदय से पूर्व आपको कर लेनी चाहिए। गंगा जल मिले हुए जल से हर हर गंगे बोलते हुए आप स्नान कर लीजिए, ठीक है। उसके आगे आप अपने घर में पूजा मंदिर में पूजा कीजिए। उस दिन थोड़ा कम बोलिए। अगर सबसे शुभ लाभ चाहते हैं तो अपने घर परिवार वाले लोगों से भी आपको इशारे में बात करनी चाहिए। लेकिन अगर आगे आप स्नान के बाद पूजा करने के बाद आप बोल सकते हैं थोड़ा बहुत, लेकिन उसके पहले आपको बिल्कुल मौन रहनी है, कुछ भी नहीं बोलनी है, किसी से एक शब्द नहीं बोलनी है, ठीक है। इस बात का आप विशेष तौर से ध्यान रखिएगा। तो यही हमारी भूल थी। तो यहीं तक का था हमारा वीडियो। आशा करती हूँ, उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो से आप लोगों को बहुत अधिक लाभ मिलेगा। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और जहाँ कहीं भी रहिए खूब खुश रहिए।